अग गुड्मॉणिंग बचो आज हम कर रहे हैं Well Micheate साइन्स क्टास के थेकिर इसके इंदर हम बात करेंगे ऐमल शारक का सेंन कौन मैं हमने थे ब होग लों कि थी अमनों का स्वाद किसा होता है खटा होता है एक कासी होता है कड़बा होता है शार्व को हाथ में लगते हैं तो साबून की तरह नहीं होगते है लिटमस पेपर पे उनकी मिल्टमस को लाल रटे तो शारए वह लाल लजीटमस नीला कर देतге अब हम बात कर रहे हैं रसाइनी गुन की मतलब अगर रसाइन में हम अमल को डाले तब क्या बनेगी कौन सी गयस निकलेगी क्या चीज बनते हैं उसकी बात करें तो बिटा धातू सबसे पहले हम अगर बात करें धातू और धातू की तो धातू हमें पता है लोहा एक धातू है ऐसे ही हमारे पास copper धवाटू है, aluminium धवाटू है, चांदी, sona, sodium, calcium यह सब धाथू है इसमें सबसे ज़्ञादा अभिकरियाशील धाथू अगर हम बात करें तो हमारे पास potassium, sodium या अधिक अभिकरियाशील धाथू होती है तो हम अभी क्रिया शील धातों की बात करते हैं तो हमारे पास सोना आगया चांदी आगया ये कम अभी क्रिया शील धातों होती है जबकि वैसे नॉर्मली जो बीच की धातों है जैसे कि जिंक है आईरन है यह अभी क्रिया शील है ना यह कम है ना यादिक है बीच में मतलब काम करती है अभी क्रिया करती है तो हमने इसमें उधारन जो वरकशीट के अंदर आपका लिया हुआ है वो आपका यही है कि हमने जिंक और आइरन को लिया और यह अभी क्रिया शील धात हुए मतलब क्रिया क तो लवन बनते हैं और साथ में हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है अब यह लवन क्या होते हैं पिटा आपने कभी देखा है कि आपने लोह का टुकड़ा लिया और उसे पानी के अंदर डाल के छोड़ दिया तो क्या होगा थोड़ी देर बाद कुछ टाइम बाद एक दिन के बाद वो टूटना शुरू हो जाएगा और उसमें चूड़ा चूड़ा बनना शुरू हो जाएगा यह जो चूड़ा होता है यही लवन होते हैं तो इसको हम कैसे आप करके देखें इसके लिए प्रैक्टिकल है कि अगर हम धातू और अमल को मिलाएं तो लवन बनेंगे औ आपका लोहे के धातू के टुकड़े होते हैं से जिंग धातू के टुकड़े डाले और उसमें एक अमले डाल दिया S2SO4 S2SO4 मतलब सर्फियोरी कमले डाला हमने तो हमने क्या दिखा कि जो उसके अंदर धातू जो है उसके पर छोटे-छोटे बुल-बुले आने शुरू हो गए उसमें एक तरहां की गैस बनने शुरू हो गए उस गैस का चेक करने के लिए कि यह गैस जो है वो हाइड्रोज पानी डाला और जैसे ही डिलीवरी ट्यूब से गैस नीची आई तो बुल-बुले बनने लग गए साबुन के जैसे बच्चे को खेलते हैं वो छोटे-छोटे बुल-बुले बनाते हैं साबुन के और फूप मारते हैं वैसे इसके अंदर बनने शुरू हो गए इस बुल- गैस बन रही है वो आपकी हई-डोजन गैस है ऐसे ही अगर हम हई-डोग है साथ करेंगे निकलेगी लेकिन जो लवन बनेगा अगर हम नाइटरीग मिली के साथ करते हैं तब क्या होगा मतलब वहां जिंक्लोराइड थिल की साथ तो नाइटरीग हम्छी इसे नीकलते हैं मत कर दए और उसे जल में बदल देता है इसलिए नाइट्रिक अमल हर दातु के साथ अभी करिया करें, तब क्या होगा? ठीक है? शारक की अगर हम धातु के साथ अभी करिया करते हैं, जैसे कि जिंकी ले ली, उसके लिए हमने शारक लिया N-U-H, जो आपको हमेशा याद रखना है, जो वो है सबसे आसान एक शारक जो आपको याद रखना है, वो दोनों ही केस में हाइड्रोजन गैस निकल रही है, चाहे आपने शारक लिया या अमली लिया और धातू के साथ अभिक्रिया कराई। सबसे उपर जो आपका दे रखा है, यहां यह दिया है, क्रियाशील धातू है, सोडियम, मैगनेशियम, अलूमीनियम, क्लोराइड, यह बहुत अधिक अभिक्रियाशील धातू है, जबकि कम अभिक्रियाशील धातू, कापर, सिल्वर और मरकरी दिया हुआ है, आगे हम चलते है ऐसे ही अगर हम अमल धात्वी को ठास यह जल निकलेगा साथ हैं आपिरिया को उदाशीन अभी करते हैं जिसके अंदर लवन बनते हैं अगला यहां भी और जल का निर्मान होता है अगली यहां है शारक अगर हम अमली आउकसाइड लें जैसे की कैल्शियम आउकसाइड लें सोरी कार्बन डायउकसाइड लें जियो टू तब भी हमारे पास क्या बनेगा लव्ण बनेंगे और जल बनेगा तो जहां पर लव्ण और जल बन रहा है वो उदासीन अभी करिया होती है अगर हमने धात्विक जैसे की कैल्शियम आउकसाइड उसके अंदर हमने अमल डाला तो कैल्शियम क्लोराइड बना और बना अगर हमने अधात्विक ओक्साइड लिया जैसे की कार्बन डायोक्साइड कार्बन एक अधात हुए है उसका ओक्साइड लिया कार्बन डायोक्साइड और एक शारक डाला एन्योस शारक नहीं डाला हमने कौन सा शारक डाला इसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड डाल देखो इसमें भी OH ग्रूप है और इसमें भी OH ग्रूप है OH मतलब शारक जारक डाला तो कैलशियम कार्बोनेट निकला और साथ में जल निकला यह आपकी वरक्शीट हो गई अब इसकी वरक्शीट के कोशियन आंसर हम देख लेते हैं क्या दियो है तो पहला कोशियन जो इसमें दिया हुआ है वो है अपका iron, magnesium, calcium की hydrochloric अमली के साथ अभी के दिया और sulfuric अमली के साथ अभी के दिया तो क्या होगा iron की अगर हम करेंगे hydrochloric अमली के साथ तो iron chloride बनेगा और साथ में hydrogen gas निकलेगी ऐसे ही magnesium की अगर करेंगे तो magnesium chloride बनेगा और hydrogen gas निकलेगी calcium की करेंगे calcium chloride बनेगा और hydrogen gas निकलेगी अगर हम iron की sulfuric अमली के साथ करेंगे तो iron sulfate बनेगा और hydrogen gas निकलेगी magnesium करेंगे magnesium sulfate निकलेगा और hydrogen gas निकलेगी नेक्स्ट कुशिन ही कह रहा है कि कॉपर की नाइटरिक अमले के साथ अगर अभी किरिया करने पर क्या हाइड्रोजन उत्पन होगी अपने उत्तर की पूस्टिक कीजिए कॉपर की अगर हम नाइटरिक अमल के साथ जैसे उपर लिखा हो था नाइटरिक अमल के साथ अभी किरिया में हाइडोजन सिर्फ मैगनीशियम और मैगनीश में ही निकलती है अगर हम कॉपर के साथ करेंगे इसके अभी किरिया तो hydrogen gas जैसे ही निकलेगी वो oxygen के साथ जूड़के जल में बदल जाएगी क्यों? क्योंकि nitrogen कामल बहुत अधिक oxy कारक होता है बिटा ये oxygen देता है चीजों को oxy कारक होने की वज़े से ये hydrogen gas जैसे ही निकली उसको जल में बदल देगा अगला question है अगर aluminium और sodium hydroxide के साथ अभी करिया करें तो क्या होगा? क्या बनेगा? बिल्कुल ऐसे ही जैसे इसमें किया था आपने यहाँ पे zinc की जगए हम zinc plus NOH दिया हुआ था और sodium zincate बना था यहाँ पे हम aluminium ले लेंगे और NOH ले लेंगे तो जो बनेगा वो बनेगा आपका Naalo2 मतलब इसको हम बोलेंगे sodium aluminate और साथ में hydrogen gas निकलेगे हम किस परकार कह सकते हैं कि धात्विक oxide शार्के प्रकर्टी के होते हैं? तो उसका अंसर भी आपकी worksheet में है धात्विक oxide शार्के प्रकर्टी के होते हैं क्यों क्योंकि धात्विक oxide अमले के साथ बनके लवन और जल का निर्मान करते हैं क्योंकि यह एक उदासीन अभी के दिखाते हैं इसलिए धात्विक oxide अमले प्रकर्टी के होते हैं कि आपने कभी गोड़ कि आपकी मा अचार या चटनी धातू के बरतन में क्यों नहीं रखती क्योंकि अचार या चटनी को धातू के बरतन में रखने पर वो खराब हो जाता है कारण क्या होता है क्योंकि अचार और चटनी में अमल होता है और अमल अगर किसी भी धातू के साथ मिलेगा तो वहाँ पर लवन बनेगा अमल धातू के साथ मिलेगा तो लवन बनेगा और हाईरोजन गैस निकलेगी यह जो लवन बजब बन जाते हैं तो चीजें खराब हो जाती हैं इसलिए उसके अंदर हमें अचारो चटनी को धातू क के बर्तन में नहीं रखते हम उसको जबकि काज के मिट्टी के इन बर्तनों में रखा जाता है I hope आपको क्लियर हो गई होगी यह वक्षीट Thank you for watching